नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार के एक ऐसे गांव के बारे में जहां पे जो है एक भी किसी भी व्यक्ति पर या कह लें कि पूरे गांव में किसी भी व्यक्ति पे जो है कोई भी मामला यानी कि केस दर्ज नहीं है। आज के ज़माने में किसी व्यक्ति पर यह कहना कि या फिर किसी गांव के बारे में कहना कि इस गांव में जो है एक भी केस दर्ज नहीं है, यह बड़ा मुश्किल है। लेकिन बिहार में एक ऐसा भी गांव है जहां किसी भी व्यक्ति के ऊपर कोई भी केस दर्ज नहीं है। पश्चिम चंपारण जिले में जो है दो ऐसे गांव हैं जहां पे आज़ादी के बाद अब तक एक भी केस दर्ज नहीं हुआ है। इन गांवों में ऐसा भी नहीं है कि गांव में झगड़े नहीं होते, लेकिन लोग समस्याओं को मिल बैठकर ही सुलझा लेते हैं। इस गांव में अगर कोई विवाद होता है तो वह बहुत भी छोटा होता है। यह गांव जो है मचगवा पंचायत का सुभिगार गांव और सहोदरा थाने का कटरावा गांव है। यहाँ किसी भी व्यक्ति पर कोई भी मुकदमा नहीं है। इस गांव के लोग अपनी जीवन शैली के लिए आदर्श स्थापित कर रहे हैं। इस गांव के बारे में बताया जाता है कि यह गांव अपनी तरक्की के लिए फिक्रमंद रहता है। नतीजा यहाँ एक व्यक्ति के खिलाफ भी आपराधिक मामला दर्ज नहीं हुआ है। इस गांव का हर एक व्यक्ति आपसी समझबूझ के साथ और बड़े ही भाईचारे के साथ एक दूसरे के बीच मिल बैठकर रहते हैं। सुभिगार गांव के बारे में बताया जाता है कि यहाँ तकरीबन 500 आबादी है। यहाँ के लोग खेती पर अपना जीवन यापन करते हैं। इस गांव के रिकॉर्ड मिर्च का उत्पादन होता है। यहाँ गांव मिर्च उत्पादन के मामले में कई बार जो है रिकॉर्ड स्थापित कर चुका है। यहाँ गन्ना के साथ साथ सब्जी का भी उत्पादन होता है। ग्रामीणों ने यह भी बताया कि गांव के केस नहीं होने के कारण इस बार हुए पंचायत चुनाव में इस गांव से ही मनीष कुशवाहा को सरपंच चुना गया है। इस गांव को लेकर बोलते हुए थानाध्यक्ष शंभू मांझी ने बताया कि सुभिगार गांव के एक भी केस दर्ज नहीं हुआ है। लोग किसानी और व्यवसाय से इतना व्यस्त हैं कि दूसरे कामों में उन्हें समय ही नहीं है। खाली समय में वे अपने स्वजनों से मिलते हैं, इसका हाल चाल जानते हैं। बता दें कि यहाँ के लोग खेती को ही अपना जीवन का आधार मानते हैं, इसलिए सुबह से शाम तक वो खेतों में ही रहते हैं। ज़्यादातर लोग खेतों में ही खाते पीते हैं। बच्चों की पढ़ाई के बाद का भी जो समय होता है उनका वो खेतों में ही गुजरता है, ताकि वो खेती के भी गुर सीख सकें। इस गांव के बारे में यह भी बताया गया है कि इस गांव में एक भी व्यक्ति सरकारी नौकरी में है, यानी कि एक ही व्यक्ति जो है वह सरकारी नौकरी में है, बाकी लोग सब्जी का व्यवसाय करते हैं। एक दूसरा गांव नरकटियागंज अनुमंडल में है। यह गांव का नाम कटराव है। बताया जाता है कि आज़ादी के बाद आज तक जो है इस गांव में कोई भी मुकदमा दर्ज नहीं हुआ है। इस गांव के लोग आपस में बैठकर सभी विवादों को सुलझा लेते हैं। इस गांव में बिहार के पूर्व डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे भी गए हैं। उन्होंने कहा है कि यह गांव आदर्श गांव है और इस तरह के गांव की कल्पना होनी भी चाहिए, क्योंकि अगर आपसे विवाद नहीं होंगे तो वहाँ पे डेवलपमेंट का काम जो है वह बहुत अच्छे से होगा। लोग मिलजुल कर रहेंगे, आपसी सौहार्द बना रहेगा और कोई भी विकास का काम जो है एक दूसरे का हो सकता है। लोग एक दूसरे के प्रति भी जागरूक होंगे और एक तरह से कह लें कि गाँव जो है आगे विकास करेगा। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।